का गठन हुआ है, उसको और मजबूत करने का काम हमारी सरकार ने किया है। और ये छत्तीसगढ़ में जनजातीय समाज का सम्मान बढ़ाने के लिए जो उनके पुजारी होते हैं, बैगा, गुनिया, सिरहा, इनको पाँच पाँच हजार रुपया सालाना देने की घोषणा भी हमारी सरकार ने की है। और ग्रामीण क्षेत्रों में एक अखरा होता है जहाँ पर उनके सारे सांस्कृतिक कार्यक्रम, पूजा पाठ, कर्मा वगैरह संपादित होते हैं। तो ऐसे बस्तर और सरगुजा संभाग के या जो भी ट्राइबल गांव के अखरा, उसका विकास का एक संकल्प भी हमारी सरकार ने लिया है। बस्तर में पर्यटन कॉरिडोर का निर्माण भी किया जा रहा है और मुझे आप लोगों को बताते हुए ये गौरव हो रहा है कि संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन जो है, जो पूरे विश्व में 20 गांव का चयन किया है पर्यटन के क्षेत्र में, उसमें हमारा छत्तीसगढ़ का गांव धुड़मारास वो शामिल हुआ है। ये छत्तीसगढ़ के लिए बहुत ही गौरव का विषय है। अब हमारा ये छत्तीसगढ़ विश्व पर्यटन के निगाह में भी आ गया है। हमारे जशपुर में एक प्राकृतिक मधेश्वर पहाड़ है जो प्राकृतिक विश्व का सबसे बड़ा शिवलिंग है और उसको मान्यता मिली है, ये भी गौरव का विषय है। और भगवान राम से छत्तीसगढ़ का गहरा नाता है। माता कौशल्या का ये मैके है और भगवान राम जो हमारे भांचा हैं, अपने चौदह साल के वनवास काल में से दस साल हमारे छत्तीसगढ़ में गुजारे हैं। तो हमारी सरकार ने रामलला दर्शन योजना का भी शुभारंभ किया है और इसके तहत आज बीस हजार से ज़्यादा राम भक्त अयोध्या जाकर भगवान राम का दर्शन करके आ गए हैं। हमारी सरकार ने नई उद्योग नीति 2014-2030 इसका भी लॉन्च किया है और इसमें हमारे प्रदेश के युवाओं को स्वरोजगार मिले, इस पर विशेष ख्याल किया गया है। सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग को रियायत देने पर भी नई उद्योग नीति में प्रावधान किए गए हैं और उद्योग नीति में अनुसूचित जाति, जनजाति, महिला उद्यमी, सेवानिवृत्त, अग्निवीर, भूतपूर्व सैनिक, नक्सल प्रभावित, आत्मसमर्पित नक्सली और जो तृतीय लिंग के उद्यमी को विशेष प्रोत्साहन का प्रावधान नई उद्योग नीति में किए हैं। और नक्सलवाद के साथ भी जिस तरह से हमारी सरकार मजबूती के साथ लड़ रही है, आज पूरे देश को मालूम है। और माननीय हमारे देश के यशस्वी गृह मंत्री श्री अमित शाह जी मार्च 2026 तक ये नक्सलवाद को पूरे देश से समाप्त करने का संकल्प लिया है और उस दिशा में डबल इंजन की सरकार के कारण भी इस लड़ाई में हम लोगों को लाभ हो रहा है। अभी एक साल के अंदर 213 नक्सलियों को मुठभेड़ में मार गिराए हैं और कुल सत्रह सत्रह सौ पचास नक्सली या तो आत्मसमर्पण किए हैं या उनकी गिरफ्तारी हुई है। और ऐसे क्षेत्रों में हम लोग नियद नेलानार योजना, ये गोंडी भाषा में है, इसका हिंदी अनुवाद है आपका अच्छा गांव, इसके माध्यम से सरकार की योजनाओं को पहुंचाने में वहां पर हम लोग सफल हो रहे हैं। लगातार सुरक्षा कैंप खुल रहे हैं और एक सुरक्षा कैंप खुलना मतलब सुरक्षा कैंप के पाँच किलोमीटर रेडियस में जितने भी गांव आते हैं वहां सरकार की सुविधाओं को पहुंचाना। और अभी तक एक वर्ष में सैंतीस सुरक्षा कैंप खोल चुके हैं और छियानवे से ज़्यादा गांव में नियद नेलानार योजना के माध्यम से वहाँ सड़क, बिजली, पानी, राशन कार्ड, वहाँ शिक्षा चिकित्सा की व्यवस्था दुरुस्त कराने में हमारी सरकार सक्षम हुई है। एक साल में चार मेडिकल कॉलेज भवन का निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। जांजगीर चांपा, कबीरधाम, मनेन्द्रगढ़ और गीदम में नए मेडिकल कॉलेज भवन के लिए एक हज़ार बीस करोड़ रुपया सैंक्शन किया गया है। और इस प्रदेश ने डबल इंजन की सरकार के कारण बड़ा तेजी से साल भर में विकास किया है। सड़क के क्षेत्र में कुल इकतीस हजार करोड़ रुपया की परियोजना, इकतीस हजार करोड़ रुपए का विकास काम स्वीकृत हुआ है। और इस तरह से प्रदेश में सड़कों का ये नेटवर्क का जाल बिछेगा। उसी तरह से अनेक नई रेल लाइन की भी स्वीकृति पिछले एक साल में मिली है। तो इस तरह से एक साल में हर क्षेत्र में विकास करने का प्रयास इस सरकार ने किया है। और जिस तरह से पिछले रायपुर दक्षिण के विधानसभा चुनाव में हम लोग को सफलता मिली है, क्योंकि ये प्रदेश की राजधानी, यहाँ सभी तरह के लोग रहते हैं, सभी जगहों के लोग रहते हैं, और वहाँ जो हम लोगों को हमारी पार्टी को ऐतिहासिक सफलता मिली है, सफलता इतनी बड़ी कि कांग्रेस का प्रत्याशी जितना वोट पाया है उससे ज़्यादा की जीत हमारे प्रत्याशी की है, भारतीय जनता पार्टी की है। तो ये इस बात का प्रमाण है कि छत्तीसगढ़ की जनता ने मोदी की गारंटी पर और हम लोगों ने जो सरकार के माध्यम से हर वर्ग के विकास के लिए छत्तीसगढ़ के अंदर में एक साल में काम किया है, उस पर मोहर लगाई है।
अब एक नवंबर 2025 अगले साल आएगा तो हम लोग रजत जयंती वर्ष में प्रवेश करेंगे और आने वाले 2028 तक हमारी सरकार का संकल्प है कि जो इस प्रदेश का जीडीपी है उसको 10 लाख करोड़ तक करने का है। और ज़्यादा नहीं कहते हुए आप मीडिया के साथियों के माध्यम से पूरा मंत्रिमंडल आज इस प्रदेश की जनता का धन्यवाद करने के लिए यहाँ पर एकत्रित हुआ है और जो उनके विश्वास में खरा उतरने का हमारी सरकार ने प्रयास किया है, जो मोदी के गारंटी के काम पूरा किए हैं, उसका एक पुस्तिका है, उसको भी आज जारी कर रहे हैं। आप लोगों के माध्यम से ये जनता तक पहुँचे और कल जनादेश पर्व है, तेरह दिसंबर है और उस दिन हमारी सरकार ने शपथ ली थी, जिसको जनादेश पर्व के रूप में हम लोग मना रहे हैं। और सौभाग्य है छत्तीसगढ़ का कि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्री आदरणीय श्री जेपी नड्डा जी कल छत्तीसगढ़ पधार रहे हैं। तो सबसे आग्रह होगा कि कल साइंस ग्राउंड में तीन बजे कार्यक्रम भी है उनका, तो उसमें सब सहभागी हों और फिर से आप लोगों के माध्यम से छत्तीसगढ़ के देवतुल्य जनता का फिर से धन्यवाद करना चाहेंगे, उनका अभिनंदन करना चाहेंगे कि उन्होंने हाँ एक बस्तर ओलंपिक भी करा रहे हैं। बस्तर के जो संवेदनशील जिले हैं वहाँ पर वहाँ के युवाओं को विकास की मुख्य धारा से जोड़ने के लिए बस्तर ओलंपिक की शुरुआत हुई है और बस्तर ओलंपिक में एक लाख पैंसठ हजार पंजीयन हुआ कम समय में। अगर और ज़्यादा समय देते तो और संख्या बढ़ जाती। उसमें महिलाओं की संख्या बराबर है और जिसका समापन भी चौदह तारीख, पंद्रह तारीख को है, पंद्रह को है, पंद्रह तारीख को है। उसमें हमारे देश के यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी समापन में शामिल होंगे। और अंत में आप लोगों के माध्यम से छत्तीसगढ़ की देवतुल्य जनता को उनका जो आशीर्वाद, उनका जो विश्वास हम लोगों को मिला, बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे। और आप लोगों का भी सहयोग बराबर रहता है, आगे भी रहेगा, उसके लिए भी आप लोगों को भी धन्यवाद।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने बहुत।
बस्तर में पर।